बागेश्वर का बड़हलगंज आना कैंसिल हुआ। ये खबर सोशल मीडिया पे एक तैर सी गई है, लेकिन ये क्यों हुआ है इस सबसे पहले आपको बताने वाला है कि ऐसी क्या वजह थी कि baba Bageshwar यानी पंडित धीरेंद्र शास्त्री का गोरखपुर आना कैंसिल कर दिया गया है। दरअसल बाबा बागेश्वर का गोरखपुर आना नहीं कैंसिल हुआ है, शासन ने जो अनुमति दी थी वो अब वापस ले ली है। दरअसल पुलिस प्रशासन के जो हवाले से खबर आ रही है वो हम आपको दिखा देना चाहते हैं कि क्या है पुलिस प्रशासन जो चीजें हैं। प्रशासन ने पंडित धीरेंद्र शास्त्री की पंडित धीरेंद्र शास्त्री की कथा की अनुमति लिया वापस। यह जानकारी देते हुए उपजिलाधिकारी रोहित कुमार मौर्य ने बताया कि एसपी साउथ ने अपनी रिपोर्ट में खिचड़ी मेला व अन्य कारणों से पुलिस प्रशासन की अनुपलब्धता रिपोर्ट प्रेषित की है, जिसके कारण कथा में होने वाली भीड़ को देखते हुए सुरक्षा और कानून व्यवस्था की समस्या खड़ी होने की भरपूर संभावना है। इस कारण सुनिए, इस कारण ये अनुमति वापस ली जाती है। तो ये रिपोर्ट आप बगल में मेरे देख रहे होंगे, आपको रिपोर्ट की पूरी फोटोकॉपी भी मैं आपको दिखा देना चाहता हूं कि ये फोटोकॉपी है। हालांकि इसका नुकसान कितना होगा और इससे कितने सनातन भक्तों के दिल पे धक्का लगेगा, ये आप बहुत बड़ी सब चीजें हैं। मैं आपको बता देना चाहता हूं, मुझे देहरादून से, मुझे पटना से, मुझे अयोध्या से तमाम मैसेज आ रहे थे, क्योंकि gorakhpurnews Dastak ने अपनी जिम्मेदारी निभाते हुए धर्म और संस्कृति का जो अध्याय शुरू किया है कि हम धर्म और संस्कृति पर भी वीडियो बनाएंगे, उसे दिखाते हुए हमने ये वीडियो बनाई थी कि baba Bageshwar क्या सच में गोरखपुर के बड़हलगंज में आ रहे हैं। लेकिन जिस तरीके से ये खबर मिली है, हालांकि वो कुछ और भी दिखाना चाहता हूं, ये जगह ये भी दिखा दीजिए कि उप जिलाधिकारी गोला ने, क्योंकि उप जिलाधिकारी गोला ने भी कुछ दिन पहले बड़हलगंज में प्रस्तावित bageshwar Dham sarkar को शुभारंभ, bageshwar धाम को दी अनुमति पांच दिवसीय, ये कुछ दिन पहले की खबर है, मैं आपको दिखा देना चाहता हूं। और यही है वो, यही है वो जिसमें लिखा है कि आयोजक का नाम राहुल तिवारी, पुत्र घनश्याम तिवारी, बड़हलगंज, और bageshwar Dham sarkar के सानिध्य में कथा, कथा का आयोजन इसमें दिखाया गया है, कार्यक्रम का स्थल दिखाया गया है कि बड़हलगंज सरयू घाट के बगल में, और दिनांक है पंद्रह से उन्नीस तारीख, जिसपे आपको साफ साफ दिख जाएगा कि किस तरीके से अनुमति दी गई थी। लेकिन यह अनुमति अब वापस हो गई है। हालांकि इसकी पुष्टि अभी पूर्णतः नहीं हो पाई है। वजह यह है कि अभी भी लोगों के अंदर उम्मीद है। मैंने इसके आयोजक राहुल तिवारी से भी बात की है, उन्होंने कहा कि दिव्यांश भाई अभी प्रयास जारी है। अब देखते हैं क्या ये प्रयास रंग लाता है, क्योंकि पुलिस प्रशासन ने तो अपने हाथ खड़े कर दिए हैं। सवाल कुछ है हमारे, वो सवाल भी मैं आपको दिखा देना चाहता हूं। ये बगल में ये भी देख लीजिए, पूरा देख लीजिए, जिसमें जिलाधिकारी महोदय का ये सब चीजें हैं। आ, ऐसा क्या था, आपको क्या लगता है किस वजह से ये सब चीजें हुई, ये भैया आपको दिखा देना चाहता हूं। लेकिन इसका कितना बड़ा नुकसान होगा, अगर ये चीजें मैं आपको बता देना चाहता हूं कि कितना बड़ा नुकसान होगा, क्योंकि टेंट लग गए थे, तैयारियां पूरी हो गई थी, तमाम दर्शक लगातार मैसेज कर रहे थे कि देखिए इससे कितना बड़ा नुकसान होगा। सोशल मीडिया पे बच क्या बन रहा है, देखिए मेरे सामने आपको कुछ मैसेज भी दिख रहे होंगे, जहां पर कुछ लोगों के मैसेज भी आ रहे हैं मुझे। इन्होंने लिखा है कि मुख्यमंत्री के जिले में प्रशासन इतना कमजोर कैसे हो सकता है, इतना सब तैयारी होने के बाद आप चाहते तो पहले भी ये कैंसिल हो सकता था, लेकिन आयोजक का कितना बड़ा नुकसान होगा ये क्यों भूल गया पुलिस प्रशासन? क्या उन्हें पहले नहीं पता था कि कितनी यहां भीड़ होगी? कई लोग लिख रहे हैं डर तो पहले से था कि 15 जनवरी गोरखनाथ मंदिर का मेला है, 15 जनवरी के बाद श्री अयोध्या धाम उत्सव भी होगा जो 22 तारीख को है, 15 जनवरी से प्रयागराज का मासिक कुंभ स्नान भी है। तो आयोजन समिति दुर्भाग्य से इसे हल्के में ली। कई लोग आयोजन समिति को कह रहे हैं कि इसे हल्के में ली और ये सब चीजें अब ध्यान नहीं दी, टाइमिंग का ध्यान नहीं दी, इस वजह से ये चीजें हुई। अब ये नुकसान सिर्फ राहुल तिवारी और श्री राम सेवा समिति का है, पूरे बड़हलगंज का है, या कहा जाए पूरे उत्तर प्रदेश का है, क्योंकि बड़े-बड़े चेहरे आने वाले थे। आप इस वीडियो पे क्या सोचते हैं, पूरी जानकारी वीडियो में हमने दे दी है, आप वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। और उम्मीद अभी भी है कि अगर सुबह तक कुछ अच्छी खबर आ जाए। वीडियो देखते रहिए। बहुत-बहुत धन्यवाद।